ऑफिसर्स को मतलब जो इसमें एलिज्ड हैं उनको सस्पेंड करना चाहिए।
पॉसिबल नहीं है कि 60 लोग एक साथ एक एग्ज़ाम में टॉप कर पाएँ।
इससे इससे अच्छा सीबीआई की जांच होनी चाहिए कि इनमें कौन कौन इन्वॉल्व हैं।
रद्द तो नहीं एक विकल्प है, पहले इसका पूरा जांच होना चाहिए।
गवर्नमेंट को सीट्स इंप्रूव करने के साथ साथ ही प्राइवेट प्लेयर के साथ मिल के उन्हें नए मेडिकल कॉलेज इस्टेब्लिश करना चाहिए, उन्हें सब्सिडी देना चाहिए।
जैसे कि आप जानते हैं कि NEET-UG और पीजी का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। इसी पूरे मामले को लेकर आज NEET-UG को लेकर Supreme Court में सुनवाई है। सुनवाई अभी चल ही रही है, लेकिन आपको जानकारी के लिए बता दें कि पहले और पिछले मतलब कुछ दिनों से लगातार तमाम बातें सामने आई थी, तमाम बयान सामने आए। इस पर राजनीति बहुत ज़्यादा गर्मा गई है और जो छात्र हैं अलग-अलग दिल्ली के इलाकों में और देश भर में विरोध प्रदर्शन भी किया गया है छात्रों द्वारा, जो छात्रों के संगठन बन गए हैं अब के Y S, J N U S U और D, D U S U और तमाम जैसे के बी वी पी है, इन सब ने अलग-अलग जगहों पर तमाम इलाकों में प्रदर्शन किया, वो आपने हमारे चैनल पर देखा ही होगा। इसी पूरे मामले को लेकर इस समय का जो अपडेट है ये बताया जा रहा है कि जो अभी रिजल्ट आए हैं, रिजल्ट में, अ, 60 के लगभग बच्चों की first rank all over India. इसी को लेकर हमारे साथ तमाम छात्र मौजूद है बातचीत करने के लिए, जानेंगे कि आखिर एक छात्र होने के नाते इस पूरे मामले पर उनका क्या सोचना है। सोचना आपका इस पूरे मामले पर। NEET को लेकर अभी सुनवाई चल रही है और बच्चे लगातार अलग-अलग इलाकों में प्रदर्शन कर रहे हैं, परेशान नजर आ रहे हैं और एनटीए को रद्द करने की मांग भी की जा रही है। आपका क्या सोचना है इस पूरे मामले को लेकर?
अ, मेरे हिसाब से किसी भी इंस्टीट्यूशन को रद्द करना एक सॉल्यूशन नहीं होता। अ, हमें इसको रैशनलाइज करना चाहिए इंस्टीट्यूशन को, सबसे पहले एनटीए, क्योंकि गवर्नमेंट ने सोच समझ के कोई इंस्टीट्यूशन बनाया है। और मुझे लगता है कि एनटीए को, ऑफिसर्स को, अ, मतलब जो इसमें एलिज्ड हैं उनको सस्पेंड करना चाहिए और एज मच एज पॉसिबल इसको रिफॉर्म करना चाहिए एनटीए की बॉडी को। और एक ये किसी भी बॉडी को एब्रोगेट करना ये कोई सॉल्यूशन नहीं होता, नहीं होता। और रही बात NEET के रिगार्डिंग, एग्ज़ाम के रिगार्डिंग और जो ये लीक्स हुआ है सुनने में आ रहा है, तो अ, मेरे हिसाब से according to my personal opinion है ये मेरा इसमें, तो इसमें मुझे ऐसा लगता है कि अ, अभी जैसे Supreme Court के जो माननीय हमारे जो सी जे आई हैं चंद्रचूड़ जी, अ, तो उनका भी ये कहना है कि वो भी अभी श्योर नहीं है कि ये मास लेवल पे अ, हुआ है या नहीं हुआ है। और वो भी अभी जैसे आज, आज शायद सुनवाई भी, हियरिंग भी है Supreme Court में, तो उसमें ये सुनने में आ रहा है कि उनका अभी वो भी डाउट में ही है, डाउट, डाउटफुल हैं कि अ, मास लेवल पे, अ, अक्रॉस द कंट्री लीक हुआ है नहीं हुआ है, या फिर पर्टिकुलर किसी किसी स्पेसिफिक जगहों में। जैसे अभी कल के जो, कल का जो डेटा रिलीज़ हुआ है तो उसमें ऐसा पता लग रहा है कि सीकर जो राजस्थान का एक जगह है, डिस्ट्रिक्ट है, और एक गुजरात के ज-, राजकोट डिस्ट्रिक्ट में कुछ मामले, मतलब कुछ ऐसे स्पेसिफिक स्टूडेंट्स आए हैं जो कि, अ, प्रपोर्शन के हिसाब से ज़्यादा टॉप कर, मतलब मार्क्स लाए हैं वो उन लोगों ने। जैसे आई थिंक 85% टॉपर्स वहीं से निकल के आ रहे हैं, सीकर और राजकोट से।
ठीक है, आपका क्या सोचना है इस पूरे मामले पर? 60 के लगभग बच्चों की all over India first rank आई है, जो कि अभी तक हमें ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला इन इन पास्ट की अगर हम बात करें, बट अब ऐसा हो रहा है, इस पर Paper Leak का मामला साफ तौर पर सामने आ रहा है और कुछ रिपोर्ट्स के अनुसार, जानकारी के अनुसार ये भी बात सामने आई है मीडिया के द्वारा और बाकी तमाम सोर्सेज के द्वारा कि जो Paper Leak हुआ ये टेलीग्राम के थ्रू हुआ है। तो क्या लगता है, क्या हो सकता है पूरा मामला?
देखिए, मेरा ये मानना है कि अगर टेलीग्राम के थ्रू अगर ये होता तो ये बहुत ही ज़्यादा व्यापक रूप ले सकता था, लेकिन जैसा देखने को मिल रहा है कि 60 लोग, वैसे तो ये पॉसिबल नहीं है कि 60 लोग एक साथ एक एग्ज़ाम में टॉप कर पाएँ, बट 60 के लगभग। लेकिन जैसा Supreme Court आगे बात कर रही है, जैसे फर्स्ट सुनवाई जब हुई थी उसमें ये बोला गया था कि चांसेस है रीनीट हम करवाएंगे, लेकिन अभी जो लास्ट सुनवाई हुई थी जिसमें एनटीए से ये मांगा गया था रिपोर्ट की आप हमें सेंटर वाइज हमें रिजल्ट दें, जिससे रिजल्ट से बस ये पता चल पाया कि कुछ इतना बड़ा कोई अ, जो रिजल्ट आया उससे ये पता नहीं चल पा रहा है कि इतना बड़ा कुछ हुआ है। जैसे कि बोला गया था कि बिहार में ज़्यादा फैला ये क्वेश्चन पेपर, बट वहाँ के सेंटर से ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन निकल नहीं पा रहा है। जैसे अ, अभी राजस्थान में कोई एक सेंटर है जहाँ से बोला जा रहा है कि वहाँ के 85% जो, जो स्टूडेंट है वही क्वालिफाई कर पाए। तो कुछ कुछ ऐसे सेंटर है जहाँ से हमें पता चल पा रहा है कि हाँ कुछ तो गड़बड़ है उस सेंटर में। तो मेरा ये कहना है कि हमें वेट करना चाहिए Supreme Court क्या कहती है, और हम बस वेट करेंगे, देखते क्या होता है।
छात्रों का कहना है कि हमारे भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, क्या कहेंगे?
ये ये बात बिल्कुल सही है कि वो छात्र हमें सालों भर मेहनत करते हैं और इसका परिणाम होता है कि Paper Leak होता है। छात्र पूरी पूरी साल पूरी मेहनत से करते हैं, उनके पेरेंट्स उनके सपोर्ट में रहते हैं। इसके लिए क्या गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए और एक्शन क्या उन सेंटर पर, उन कर्मचारियों पर जो इस पर इन्वॉल्व होना चाहिए। इससे इससे अच्छा सीबीआई की जांच होनी चाहिए कि इनमें कौन कौन इन्वॉल्व हैं।
अभी जांच तो चल ही रही है, उसी को लेकर सुनवाई भी आज Supreme Court में है NEET मामले को लेकर, और उम्मीद है कि आगे बड़े सख्त कदम उठाए भी जाएंगे। हाँ। लेकिन एक छात्र होने के नाते आप किस तरह का एक न्याय, जस्टिस की अगर हम बात करें तो आपके हिसाब से कि वो एक वो सेटिस्फैक्टरी लेवल पे क्या जस्टिस आपको चाहिए?
हमें क्या है इस ऐसा आने वाले टाइम में ऐसे एग्ज़ाम में कोई भी कदाचार मुक्त होना चाहिए। बच्चों को साल भर का जो मेहनत करो उसका बर्बाद नहीं होना चाहिए और और ऐसे सख्त सख्त कदम उठाना चाहिए। गवर्नमेंट को कुछ कुछ एक्शन लेना चाहिए ऐसे कि कभी लीक पे, पे, Paper Leak ना हो। ऐसे सारे एग्ज़ाम में आज पूरे इंडिया में जितने भी एग्ज़ाम हो रहे हैं उसमें सारे लीक के सामने आ रहा है, लीक लीक हो रहा है पेपर।
जैसे कि हमने देखा कि छात्रों ने तमाम बातें कही और इसी को लेकर अभी हम बात करेंगे कि आप भी एक छात्र हैं, पढ़ रहे हैं अभी, और जब ऐसी खबरें सुनते हैं कि अभी Paper Leak हो गया, अब वहाँ पे थोड़ा घोटाला इसमें हो गया और छात्र के जो संगठन बने हुए हैं वो मांग कर रहे हैं कि भाई एनटीए को रद्द ही कर दो सीधा, तो आपका इस पर क्या सोचना है?
पहले तो मुझे ये लगता है कि रद्द तो नहीं एक विकल्प है, पहले इसका पूरा जाँच होना चाहिए और दूसरा ये है कि उसमें जितने लोग इन्वॉल्व हैं उनकी भी जाँच होनी चाहिए कि मतलब किसका क्या मतलब प्रीवियस रिकॉर्ड रहा है उसकी चेक होना चाहिए, उसके अनुसार फिर हमें जो भी डिसीजन वो लेना चाहिए।
सीट्स हैं हमारे, वो लिमिटेड सीट्स हैं, तो गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए कि सीट्स इंप्रूवमेंट करना चाहिए। आप ऐसा सोचो कि अगर फिफ्टी थाउजेंड सीट्स है तो उन बच्चों का क्या जिसके रैंक फिफ्टी थाउजेंड टेन आए हैं, वो भी तो डिजर्विंग है ना। तो हमें क्या करना चाहिए ना कि गवर्नमेंट को सीट्स इंप्रूव करना चाहिए और गवर्नमेंट को सीट्स इंप्रूव करने के साथ साथ ही प्राइवेट प्लेयर के साथ मिल के उन्हें नए मेडिकल कॉलेज इस्टेब्लिश करना चाहिए, उन्हें सब्सिडी देना चाहिए ताकि वो सीट इंप्रूवमेंट करे। और इसमें क्या होना कि क्वालिटी हो, क्वालिटी से कोई भी कंप्रोमाइज़ ना हो। सेकेंड थिंग ये है कि आप बच्चे जो भी हैं डिजर्विंग हैं उन्हें आप सब्सिडी ग्रांट करें, उन्हें लोन ग्रांट करें ताकि वो बाहर बाहर से भी वो अपना एजुकेशन कंप्लीट कर सकते हैं, ताकि हमारे देश में जो डॉक्टर्स की नीड है उस नीड को फुलफिल किया जा सके और सभी को सर्व किया जा सके।
क्या इस तरह से बच्चों का भविष्य जो है वो एनटीए के हाथों में सुरक्षित है या नहीं, क्योंकि बच्चे इस पर तमाम सवाल उठा रहे हैं और साथ ही में आपने देखा कि तमाम इलाकों में हमें प्रदर्शन देखने को मिला है। आपका क्या सोचना है हमें जरूर बताएं। तब तक के लिए बनी रहिए हमारे साथ Punjab Kesari में। कैमरा Punjab Kesari Delhi.